अब देखो इस पे तुम कितना भी ट्राई कर लेते हैं, चाहे sunil chhetri खुद भी कितना ट्राई कर लेते हैं, लेकिन ये तो सबको पता था कि end is going to be emotional. वो एंड भी हो गया, इमोशनल भी हो गया, और कहीं ना कहीं उस नब्बे मिनट के बाद, वो नब्बे मिनट जो एक था कि सब चीज़ छोड़ दी थी पीछे कि भाई ठीक है इसके बाद sunil chhetri इस टीम के लिए नहीं खेलने वाले, वो सब चीज़ पीछे छोड़ दी थी। बस उस नब्बे मिनट को पूरी तरीके से एंजॉय करना था। उस नब्बे मिनट में हर एक डिपार्टमेंट अपना अपना पूरा रोल निभाने के लिए लाइक रेडी था। चाहे फैन बेस की बात करें, sunil chhetri की बात करें, टीम की बात करें, कोच की बात करें, every single one from starting till end हर चीज़ थी। वो अलग बात है कि शायद से निभाया तो सिर्फ एक नहीं है अपना कर्तव्य, बाकी सबने तो बॉटल किया है टॉटनम की तरह। बट अल्टीमेटली नब्बे मिनट के बाद जब ये इमोशनल राइड स्टार्ट होती है, उसके साथ हमारे सामने अब इंडियन football के लगभग उन्नीस साल के बाद, उन्नीस साल जब एक बंदे ने ना ही सिर्फ वो कहते हैं ना कि देखा आया कॉन्कर कर दिया, बल्कि उसके बाद उसने इस पूरे दौरान, इस पूरे अंतराल में उसने इंडियन football पे कितनी बार बैंडेज लगाई है, इंडियन football को कितनी बार छीछा से बचाया है। अगर आप sunil chhetri के यहाँ पर चौरानवे गोल्स हटा के देख लो, अगर आप sunil chhetri के कंट्रीब्यूशन को एक बार हटा के देख लो, do you really think कि यहाँ पर indian football टीम में कोई एक ऐसा प्लेयर है जो कि स्टेप अप करके यहाँ पर अप लाइक indian football पे, लाइक indian football ठीक है इतना आगे नहीं बढ़ा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि इंडियन football छोटा है। indian football अक्रॉस the देश में अगर हम बात करें उसका बहुत बड़ा हिस्सा है, उसके बहुत बड़े, और एक प्लेयर अगर उस चीज़ पे उसकी छीछा होने से बचा लेता है ना, तो वो सिर्फ sunil chhetri था। आज भी अगर हम, जैसे मैंने कहा ना कि अब इतने डार्क सवाल हमारे सामने खड़े हो चुके हैं, और अभी मैं मैच पे तो आया भी नहीं हूं, क्योंकि मैच पे देखो सही बात बताऊं तो मैंने प्रीव्यू बनाया था, लेकिन यार ट्रैवल व्रैवल के चक्कर में हम फाइनली इन ज्यूरिख तो लाइक नहीं हो पाया बिल्कुल भी। लेकिन मैंने प्रीव्यू वीडियो बनाई थी, उस प्रीव्यू वीडियो में मैंने सही बताऊं तो मैंने सिर्फ पांच ही चीज़ पे बात करी थी। बॉडी लैंग्वेज पे बात करी थी, मेंटालिटी पे बात करी थी, मोटिवेशन पे बात करी थी, विंग्स की बात करी थी जो कि असल में टैक्टिक्स की बात थी, और कहीं ना कहीं एक स्टेप अप की बात करी थी, एक लीडर की ज़रूरत थी, sunil chhetri को इनकॉर्पोरेट करने की ज़रूरत थी। देखो sunil chhetri के साथ अगर हम बात करें यहाँ पर टैक्टिकली आप sunil chhetri का बेस्ट तभी निकाल सकते हो जब आप यहाँ पर बॉक्स में डिलीवरीज करोगे। ऐसा नहीं है कि आज हुई नहीं, हुई है डेफिनेटली, यहाँ पर ट्राई किया गया है। ऐसा नहीं था कि यहाँ पर आपको पिछले टाइम से जो विंग का सिस्टम देखते हुए आ रहे हो वो आज नहीं हुआ, विंग पे खेला। आज हम बात करें तो लेफ्ट विंग राइट विंग बढ़िया, लेफ्ट विंग ही हम लाइक प्रिडोमिनेंटली खेल रहे थे। लेकिन एक तो ये बात भी तय है ना कि अगर बॉडी लैंग्वेज की बात करते हो तो जब आप आउट ऑफ पोजिशन होते हो एक प्रैग्मेटिज्म होता है, लेकिन एक होता है कि सुस्त होना। आपको सही बता रहा हूं, like it's very very bad to say, but इंडियन टीम के प्लेयर्स के लिए सुस्त वर्ड आप यूज कर सकते हो, सही में ये बहुत अजीब है बट कर सकते हो। आपको ऐसा लगता है कि सुस्त रहे हैं, सुस्ता रहे हैं भाई, लाइक डर रहे हैं क्या, लाइक टैकल कैसे नहीं कर रहे, लाइक एग्रेसिव कैसे नहीं हो रहे। ईगो स्टिमैच की यही टीम वो थी ना जिसको हाई प्रेस खिलाया जाता, ये वही टीम्स होती थी ना, ये वही टीम है ना ईगो स्टिमैच की, या ये वही कोच है ना ईगो स्टिमैच जो कि ये कहता था कि जिससे हम इस बात की लड़ाई करते थे कि भाई हायर टीम्स के अगेंस्ट कब खेलेगा तू, लोअर लोअर टीम्स के अगेंस्ट तो चल तू पेल देता है प्रेस, ये ये हायर टीम्स है, हायर टीम्स तो कतर है, हायर टीम्स तो यहाँ पर बाकी ईरान इराक टाइप टीम्स है जो कि आपको पेल के जा रही है। अब अगर आपको अफगानिस्तान, अगर आपको यहाँ पर कुवैत जैसी टीम्स भी अगर आपको पेल पाल के जाएंगी तो आपका सो कॉल्ड हाई प्रेस, आपका सो कॉल्ड टैक्टिस, आपका सो कॉल्ड यहाँ पर कुछ भी सो कॉल्ड सो कॉल्ड किस काम का है। इस मैच की अगर हम बात करें तो पहले हाफ में लाइक 45 से 60 मिनट के आसपास आपको लगता ही नहीं है कि हम वर्ल्ड कप qualifiers का एक वैसा मैच खेल रहे हैं जो कि इस देश को लगभग 50-60 साल की हिस्ट्री बनाने में मदद करने वाला है। इस टीम में कहीं ना कहीं वो एम्बेड है कि 90 मिनट्स एक लीडर के आखिरी 90 मिनट्स हैं इस गेम के, इस जर्सी के साथ, वो है ही नहीं, वो एग्रेसिवनेस ही नहीं है। तभी मैं कह रहा हूँ शुरुआत से लेकर आखिर तक I think यहाँ पर सिर्फ एक ही डिपार्टमेंट ने काम किया और वो है फैंस का। सॉल्ट लेक स्टेडियम को भरा है, सोशल मीडिया को भरा है, इमोशंस को भरा है, रिस्पेक्ट को भरा है, ग्रैटिट्यूड जेस्चर को भरा है, लेकिन क्या टीम ने अपना काम किया है क्या? नहीं किया है। हर एक चीज में आप चाहे टैकल्स की बात कर लो, आप चाहे चांसेस की बात कर लो, उस प्रीव्यू वीडियो में जो कि मैं अफसोस अपलोड नहीं कर पाया, उसमें मैंने ये भी बताया था कि आपके पास पता है कि लाइक इंडियन टीम पिछले कुछ, देखो ये बात तो माननी पड़ेगी ना कि सैफ चैंपियनशिप की बात करें, जब से हमारा किंग्स कप स्टार्ट हुआ है, उसके बाद एशियन गेम्स, फिर एशिया कप, फिर मद्रिका कप भी खेला था अक्टूबर में, उसके बाद यहाँ पर एक दो वर्ल्ड कप के क्वालिफायर्स के मैच खेले। ऑल इन ऑल कुवैत को जिस टीम को हमने हराया था वो यही टीम थी अवे फ्रॉम the home. उसके बाद से आपने कोई एक ओपन गोल मारा है क्या? उसके पीछे एक रीजन है, क्योंकि आपकी टीम चाहे तीन चांसेस क्रिएट करती, क्लिनिकलनेस कोई है ही नहीं, कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, कोई आंसरेबल, कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है sunil chhetri के अलावा। और जिस प्लेयर की सबसे ज्यादा अकाउंटेबिलिटी है वो प्लेयर को यूज ही नहीं करना आता, वो प्लेयर कहीं ना कहीं आपकी टीम में इनकॉर्पोरेट होता ही नहीं है। sunil chhetri जिसने 94 गोल्स के ऐसे ही मार दिए या ऐसी पेनल्टी ऐसे ही लग रहे हैं, हर मैनेजर के अंडर उसने शाइन किया है। लेकिन पिछले एक डेढ़ साल की अगर हम बात करें और पर्टिकुलरली पिछले अगर यहाँ पर सात आठ महीने की बात करें तो ईगो स्टिमैच के अंडर लगता है कि कोई प्लान ही नहीं है कि क्लिनिकलनेस को कैसे बढ़ाया जाए, कोई प्लान ही नहीं है कि यहाँ पर चांसेस और लाइक प्रोबेबिलिटी को कैसे इंक्रीज किया जाए कि हमारी टीम के पास चाहे तीन चांसेस ही हों लेकिन गोल तो मारे। और आज भी ऐसा ही हुआ। खैर ये बात तो सही बात बताऊं मैं, कुवैत ने इतने चांसेस, गुरप्रीत की आज परफॉर्मेंस काफी सही थी, लेकिन अगर हम यहाँ पर कुवैत की लाइक डोमिनेशन की बात करें तो उनके पास विंग सिस्टम भी था, उनके पास मिडफील्ड को पेनिट्रेट करने की एबिलिटी भी थी, वो एग्रेसिव भी दिख रहे थे, वो कहीं ना कहीं यहाँ पर अपनी पासिंग में एक्यूरेसी भी दिखा रहे थे और वो काफी एफिशिएंटली भी ऑपरेट कर रहे थे। इंडियन टीम की अगर हम बात करें, पैसिव है, प्रैग्मेटिक है, एग्रेसिव के नाम पर कुछ भी नहीं है, विंग सिस्टम खिला दो बस, यहाँ पर एक तरीके से बस विंग पे बॉल डाल दो और उसके बाद यहाँ पर एक क्रॉस आ जाएगा, हमको लगेगा वाह क्या चांस है, लेकिन तब तक लगता है कि नहीं कोई चांस ही नहीं है यहाँ पर। तो विंग से खिलाना कोई बुरी बात नहीं है। हमें पता है यहाँ पर लिस्टन कोलाको की बात करें या फिर हम यहाँ पर लालियानज़ुआला चांगटे की बात करें like they are more than capable to do their job लेकिन आपके पास एक मिडफील्ड है भाई, आपको उसको यूज करना है। एक सेंटर ऑफ द पिच है भाई, ठीक है, विंग भी होता है लेकिन एक middle of centre of the middle of the pitch भी होता है। उसको कैसे आप ठीक कर रहे हो, उसको कैसे आप ऑपरेट करवा रहे हो। आपको एक महीने का लॉन्ग कैंप चाहिए था, अब मिला तो आपने कौन सा यहाँ पर अर्जेंटीना बना दी। अब आपने क्या करा, अब आपके पास क्या एक्सक्यूजेस रह गए। अब यहां अब तो कर लो कुछ भी, अब अब सैक करके क्या फायदा, अब सैक करके क्या फायदा। अगर कल को यहां पर आने वाले दिनों में, अगले हफ्ते जब हमारा कतर के साथ मैच होने वाला उनके होम पे, अगर हार जाते हैं और अफगानिस्तान और लाइक अगर हम बात करें यहाँ पर कुवैत, कोई भी टीम जीत जाए वो क्वालिफाई कर जाएगी third round of world cup के लिए। अगर इंडिया अपना मैच यहाँ पर नहीं जीतती है, बस उनका अगर ड्रॉ हो जाए और हमारा ड्रॉ हो जाए तो यहाँ पर इंडिया थर्ड थर्ड स्टेज के लिए क्वालिफाई कर जाएगी, जो कि वहाँ तो अलग ही छीछा होगी हमारी। बट ठीक है, थर्ड स्टेज पे तो फिर हम कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं करेंगे, सिर्फ एक्सपीरियंस के लिए जाएंगे, वाइब के लिए जाएंगे वहाँ पर, क्योंकि वहाँ पर एशिया की सबसे बेहतरीन टीम्स आती हैं, साउथ कोरिया, जापान, चाइना, सब सारी टीम्स आएंगी। लेकिन अब अगर बाहर हो गए तो वर्ल्ड कप से तो क्वालिफायर्स इससे तो बाहर होंगे ही होंगे स्टेज से। एशिया 2027 का जो कप है उससे भी डायरेक्ट क्वालिफिकेशन नहीं मिलने वाला। अब तो क्या फ्यूचर है। मैंने कहा था कि तीन चार साल पाँच साल पीछे चले जाएंगे अगर हम। और ईगोस के मैच को जब सैक करना था तब तो लोग ये कह रहे थे कि नहीं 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 फोकस, तब वहां पर आर्टेटा का एग्जाम्पल दे रहे थे, आर्सेनल का एग्जाम्पल दे रहे थे, ऐसे ऐसे साले क्लब बिल्ड कर रहे हो। अब आपको पता चल गया कि कहीं ना कहीं मैनेजर तो फ्लॉड है, मैनेजर तो फ्रॉड है। अब मैनेजर इसलिए भी फ्रॉड है, इसलिए नहीं क्योंकि यहाँ पर उसने sunil chhetri का फेयरवेल या फिर कहीं ना कहीं ये, ये वाला गेम स्पॉइल किया, बट इसलिए क्योंकि at the end of the day कहीं ना कहीं चार पांच गेम देखने के बाद ना आपके दिमाग में आ जाता है कि यार हाँ ठीक है, ये मानते तो हैं कि indian football team के प्लेयर्स की एक सीलिंग है, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि यहाँ पर मैनेजर्स का कोई रोल ही नहीं होता है उसको एनहेंस करने का। जब एक टीम की कलेक्टिव सीलिंग यहाँ पर एक लिमिट पे होती है ना, तब मैनेजर का काम आता है कि वो सीलिंग को ऊपर लेके जाए और इनके पोटेंशियल को अनलॉक करे। यहाँ पर तो ऐसा लगता है साली जो सीलिंग्स है प्लेयर की, उसकी आधी सीलिंग्स पे तो मैच मैनेजर खिला रहा है। दिस इज द पॉइंट कि हम शायद से अब काफी लेट, काफी देरी कर चुके हैं। और इसमें भी अभी ये तो मैंने बोला ही नहीं कि हमारे सामने इतने डार्क सवाल सामने खड़े हुए हैं, क्योंकि अब sunil chhetri नहीं बचाएगा आपको, अब sunil chhetri अपनी टीम पे बैंडेज नहीं लगाएगा, अब sunil chhetri के वो गोल्स नहीं आएंगे जो कि पिछले 19 साल से आते हुए दिख रहे थे। अब sunil chhetri वो लीडरशिप, अब आपके पास यहाँ पर स्केप गोट भी नहीं है। अब आपके, क्योंकि ऐसा नहीं है कि sunil chhetri को कभी क्रिटिसाइज नहीं किया गया, लेकिन उसने उस क्रिटिसाइज, क्रिटिसिज्म को एब्जॉर्ब किया है और डिलीवर किया है। कौन है इस टीम में ऐसा प्लेयर जो कि यहां पर स्टेप अप कर सकता है? कौन है भाई जो मैं कह सकता हूं कि एक साल में डबल डिजिट्स में गोल स्कोर कर देगा इंडियन टीम के लिए? कौन है ऐसा जो कि यहां पर लाइक लेजिट यहां पर अपने पे रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा सकता है? और ये मैं ऐसा ही नहीं कह रहा कि फ्रेंडली मैच की बात कर रहा हूं, मैं ये उस मैच की बात कर रहा हूं जो कि पिछले 60 साल में जो इंडिया ने नहीं करा वो इंडिया कर सकता था। फैंस की मैं बात करूं, ठीक है आप कह सकते हो कि यहां पर sunil chhetri का फेयरवेल मैच है, that was like one of the biggest reason कि यहां पर इतना जोश था, इतना अच्छा था। कल से क्या कर लोगे?